प्रीवान वेल्कम बैक टो में चैनल गईस अच के सवीडियो में मैं आप लोगे साथ एक हैंड क्रीम का रिवीव शेयर करूंगे इन फैक्ट यह हैंड क्रीम ही नहीं एक निल क्रीम भी है इस नाइका विप्ट विट लॉव स्ट्रॉबेरी एंड वानिला हैंड निल क्रीम इससे पहले भी मैं नाइका का एक हैंड क्रीम का रिवीव आप लोगे साथ श्रेयर कर चुकी हूं उसकी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आप वहां पर जाकर चेकाउट कर सकते हूं वह हैंड क्रीम भी काफी अच्छा था तो इस बार जो है इसकी फ्रेगरांस बहुत अच्ही लग आप ज्यादा स्टिकी नस नहीं है इस हैंड क्रीम में So, इस इस स्ट्राबेरी and वैनिला इस हैंड क्रीम की अगर मैं पकेजिंग की बात करूं काईस तो बहुत ही छोटी सी ट्यूब की तरहां इसकी पकेजिंग है Just Like Boroline आपने ट्य 299 रुपीज का है 300 something ही समझ लेजिए so quantity की अगर मैं बात करूं तो इसकी जो quantity है just only 30 ml है so quantity की हिसाब से मुझे इसका price थोड़ा ज्यादा लगता है but मैंने इसे जब purchase किया था तो offer में purchase किया था ये मुझे 234 something का कुछ मिला था इसका जो price है 299 था and recently naika पर offers चल रहे है तो आप चेक आउट कर सकते हो नाika पर आया दिन offers वगिरा आते रहते तो आप उस वक्त पी इसकी purchasing कर सकते हो self life जो है वो हमें 3 साल की मिल जाती है and best बात मुझे इस hand cream की ये लगती है कि ये paraben free है, sls free है, cruelty free है and काफी लंबे समय तक stay करती है and खास बात कि ये बहुत ज्यादा sticky नही जरूरी होता है, but non greasy कह सकते हैं हम इसे, जिस वक्त हम इसे apply करते हैं उस वक्त थोड़ा सा sticky सा feel होता है, but जैसे ही absorb हो जाता है, बलको light wheat लगता है, लगता ही नहीं है, कुछ apply किया है and fragrance like a heaven, बहुत ही मतलब mild सी एक strawberry and vanilla की fragrance आती है, like अगर मैं ऐसे room में लगा कर बाहर जाती ह तो पूरे room में इसकी जो fragrance है, महकती है and हमारे हातों में से भी and हातों को well moisturize भी रगती है, so इसका texture मैं आपको बिता देती हूँ, अभी आप देख सकते हो, मैंने अपने जो है hands को wash किये हुए है, तो wash करने के बाद मेरी जो skin है, बहुत dry है, तो roughness आजाती है मेरे hand पर, तो अभी मैं आपको इस अप्लाई करके बताऊंगी, इसका जो formula है, texture है, cream base है, जैसा कि होता है, ज्यादा runny या जल बेज नहीं है, cream base है and wow इसकी fragrance बहुत अची है, हम इसे hand पर apply करके just only massage करना है, हम इसे अपने nails की भी massage कर सकते हैं, because कि ये एक hand nail cream है guys and अभी मैं इसे apply कर रहे ह तो थोड़ा सा sticky सा feel हो रहा है, but जैसे ही absorb हो जाता है, बलकुल non greasy है, काफी लबे समय तक हमारे हाथों पर stay करता है, जब तक कि हम अपना hand wash नहीं करते हैं, ये stay करता है and आप देख सकते हो roughness को भी दूर किया है, well moisturize करता है hands को and ये strawberry variant है, इसमें काफी सारे variants जो है, नाइक So guys, देख सकते हो आप, बहुत इचा result है, this hand cream का, साथी साथ अपने nails की भी massage हो जाती है, so this nail, so and साथी साथ nails की भी massage हो जाती है, so guys, this hand and nail cream के लिए मैं आपको highly recommend करूंगी, कि आप इस जरूर से try करें, अगर आप confused है, auto variant में and अगर आप mild and sweet sweet सी fragrance पसंद करते हो, तो आप इस variant को जरूर से try कर सकते हो, इसे purchase करने के बाद आप disappoint नहीं होंगे, because कहीं बार हम online purchase कर लेते हैं, variant देख कर, but बाद में हमें उसकी fragrance वगेरा पसंद नहीं आती है guys, so इस बार मैंने सोचा, okay, Nika के store पर ही जाकर check कर लिए जाएं सारे hand creams के fragrance, so इससे पहले, I think मैंने water lily and honey suckle का review आप लोगे सारे श्रेयर किया था, link मैं आपको description box में provide कर दूँगी, and this hand cream का भी link मैं आपको नीचे description box में provide कर दूँगी, काफी बढ़िया इसकी fragrance है, moisturize करती है, non-sticky है, all skin types वाले इसे use कर सकते हैं, मेरी skin dry है, ये मेरी skin को भी moisturize करती है, and oily skin वाले तो definitely use कर ही सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा sticky नहीं है, बढ़ हाँ, hand cream थोड़े से sticky, थोड़े से मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोल रही ही बेटर है, तभी हमारे हाथों को अच्छे से moisturize करेंगे, so absorb होने के बाद ये बिल्कुल non-grassy हो जाता है, so is hand cream से related, अगर आपको कोई भी question हो, तो आप मुझे नीचे comment box में जरूर से पूछ सकते हो, I hope so, कैच का ये video आपको useful लगा, so guys, अगर आज का ये video आपको useful लगा, अच्छा लगा, तो please like this video and subscribe to my channel, thank you, bye, take care.